My dear students, dear friends and dear brothers and sisters, once again I welcome to all of you in Dr. S. Chandra Online Classes for Education. मैं आप सभी लोगों का एक बार फिर से doctor S Chandra online classes for education में स्वागत करता हूं। प्रिय विद्यार्थियों, पंडित दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय गोरखपुर के जो विद्यार्थी हैं उनके लिए फोर्थ सेमेस्टर में कोर्स है EDUBED 114, इसका पेपर हुआ है 18 जुलाई 2023 को। तो फंडामेंटल्स ऑफ टीचर एजुकेशन में जो 18 जुलाई 2023 को पेपर हुआ था, इसमें Descriptive में कौन-कौन से प्रश्न आए थे और Objective में पहले 20 प्रश्नों को हम सभी लोग पिछले क्लास में, पिछले वीडियो में सॉल्व कर चुके हैं। आज की क्लास में इस वीडियो में जो 20 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन या बहुविकल्पी प्रश्न बचे हैं उनको हम लोग सॉल्व करेंगे, उनका आंसर देखेंगे। हम देखते हैं सबसे पहले हम <clears throat> चूंकि हम लोग क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 20 को सॉल्व कर चुके हैं, तो हम हमारा जो पहला क्वेश्चन होगा that will be question number 21। Dear students, question number 21 आपकी स्क्रीन पर है। यह प्रश्न वही है जो क्वेश्चन नंबर 1 था। प्रश्न है, भारत में शिक्षक प्रशिक्षण के क्षेत्र में किस यूरोपीय मिशनरी ने पथ प्रदर्शन का कार्य किया? तो रिपीटेड क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा Dane. So here C option is the right option. यहाँ पे जो सी विकल्प है, सी विकल्प, C option is right option. Dane मिशनरियों ने ट्रावनकोर में एक शिक्षक प्रशिक्षण विद्यालय सत्रह से ग्यारह में, सत्रह से ग्यारह में खोला था और इस महाविद्यालय में अंग्रेजी और विभिन्न भारतीय भाषाओं के माध्यम से शिक्षण का प्रशिक्षण दिया जाता था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 22, क्वेश्चन नंबर 22। प्रश्न है, where was the work of basic teacher training started for the first time in Uttar Pradesh? Uttar Pradesh में पहली बार कहां पर बेसिक अध्यापक प्रशिक्षण का कार्य शुरू किया गया था? ऑप्शन है लखनऊ, आगरा, मेरठ, इलाहाबाद। तो कहाँ शुरू किया गया? तो उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद में पहली बार बेसिक अध्यापक प्रशिक्षण का कार्य शुरू किया गया था। So D option is right option. Next question, question number 23, प्रश्न संख्या 23 प्रश्न है, which country is known as the pioneering of teacher training? किस देश को शिक्षण प्रशिक्षण का प्रणेता कहा जाता है? यह भी रिपीटेड क्वेश्चन है, इसका आंसर क्या है? That is the B option, that is America. The first public normal school in the United State was founded in Concord, Vermont by Samuel Reed Hall in 1823 to train teachers. तो टीचर्स को ट्रेन करने के लिए पहला नॉर्मल स्कूल 1823 में अमेरिका में खोला गया था। तो अमेरिका को ही शिक्षक प्रशिक्षण का प्रणेता कहा जाता है। प्रश्न संख्या 24 है, what type of courses are running in teacher education? शिक्षक शिक्षा में किस प्रकार के पाठ्यक्रम चल रहे हैं? Your options are theory, सिद्धांत, टीचिंग प्रैक्टिस या शिक्षण अभ्यास, प्रैक्टिकल वर्क या प्रायोगिक कार्य एंड ऑल ऑफ दिस। तो ये सभी, तो आप सभी लोग इससे रिलेटेड हैं, सिद्धांत भी, शिक्षण अभ्यास भी, प्रायोगिक कार्य सभी चलते हैं। So here the D option, that is A सभी, ए सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 25, क्वेश्चन नंबर 25 प्रश्न है which of the following is the apex body in the area of teacher education in India. Bharat में अध्यापकों की शिक्षा के लिए शीर्ष निकाय कौन सा है? तो आप सभी लोग जानते हैं that is N C T E, that is National Council for Teacher Education. N C T E जो है भारत में अध्यापकों की शिक्षा के लिए शीर्ष निकाय होता है या है। नेक्स्ट है question number 26, in service trainee train teachers are given continuous education. सेवारत प्रशिक्षित शिक्षकों को सतत शिक्षा दी जाती है अभिनव पाठ्यक्रम विचार गोष्ठियों द्वारा, थ्रू इनिशिएटिव कोर्सेज सेमिनार्स, कार्यशालाएं मुद्रित सामग्री वितरण द्वारा, workshop by distribution of printed materials, through the means of mass communication जनसंचार के साधनों द्वारा, and all of the above उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे जो डी ऑप्शन है, D option is right option, all of the above. Question number 27, at district level in service training imparted by, जिला स्तर पर शिक्षकों को सेवाकालीन प्रशिक्षण कौन देता है? तो आप सभी जानते हैं कौन देता है, district institute institute of education and training, जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान के द्वारा दिया जाता है। So DIET, DIET A option is the right option. District institute for education and training जो होता है, district institute for education and training, वही जिला स्तर पर शिक्षकों को सेवाकालीन प्रशिक्षण देता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 28, क्वेश्चन नंबर 28 प्रश्न है which one is the major function of NCTE. निम्नलिखित में से कौन सा एनसीटीई का प्रमुख कार्यों में से एक है? Your options are ए, पहला ऑप्शन जो है to promote coordinated development of teacher education, शिक्षक शिक्षा के समन्वित विकास को बढ़ावा देना। दूसरा to reduce the gap between supply and demand of teachers, शिक्षकों की आपूर्ति और मांग के बीच का अंतर को कम करना, यह नहीं है। To regulate the establishment of institution of teacher education, शिक्षक शिक्षा संस्थानों की स्थापना को विनियमित करना। To organise pre service and in service training to teachers at an advance level, एक उन्नत स्तर पर शिक्षकों के सेवापूर्व और सेवाकालीन प्रशिक्षण का आयोजन करना, ये भी नहीं है। तो इसमें से जितने ऑप्शन दिए गए उसमें से जो ए ऑप्शन है शिक्षक शिक्षा के समन्वित विकास को बढ़ावा देना, to promote coordinated development of teacher education, that is the right option. Next question है क्वेश्चन नंबर 29, प्रश्न संख्या 29 प्रश्न है problem of teacher education is, अध्यापक शिक्षा की समस्या है। आप सभी लोग उससे रूबरू हैं। पहला है no balance between principle and behaviour, सिद्धांत और व्यवहार में असंतुलन सही है। दूसरा यूजलेस करिकुलम, अनुपयुक्त पाठ्यचर्या, यह भी सही है। तीसरा lack of cooperation in teacher education institution, प्रशिक्षण संस्था में तालमेल का अभाव, यह भी सही। So here the D option, all of the above is the right option. Next question है क्वेश्चन नंबर 30, प्रश्न संख्या 30 प्रश्न है when was the curriculum framework for quality teacher education published by NCERT. NCERT द्वारा curriculum framework for quality teacher education कब प्रकाशित हुआ था? तो कब हुआ था, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, 1998 में हुआ था। C option is right option. Dear students, curriculum framework was developed by non statutory NCTE in 1978, that was revised by NCERT in 1998. First curriculum framework for quality teacher education by NCTE, uh, by NCTE uh, was given in 1998. यहाँ आप देखिए कहा जा रहा है कि curriculum framework for Curriculum framework was developed by NCTE 1970, 1978 में। उसका रिवीजन एनसीईआरटी के द्वारा 1988 में किया गया। और first curriculum framework for quality teacher education कब दिया गया? 1998 में। तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो होगा, C option is the right option, 1998 या 1998 में। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 31, क्वेश्चन नंबर 31। प्रश्न है secondary education is the weakest link in our education system, which commission said. माध्यमिक शिक्षा हमारी शैक्षिक प्रणाली की सबसे निर्बल, निर्बल कड़ी है, यह किस आयोग ने कहा है? ऑप्शन आर कोठारी कमीशन या कोठारी आयोग, मुदालियर कमीशन या मुदालियर आयोग, राधाकृष्ण कमीशन या राधाकृष्ण आयोग या ताराचंद कमेटी या ताराचंद, आ, कमेटी ने कहा था, समिति ने कहा था। तो dear students, this statement is given by Radhakrishnan, doctor S Radhakrishnan ने दिया था। So here the C option is right option. He said that our secondary education remains the weakest link, uh, uh, weakest link in our educational machinery and needs urgent reform. अर्थात हमारी माध्यमिक शिक्षा हमारी शैक्षिक मशीनरी की सबसे कमजोर कड़ी बनी हुई है और इसमें तत्काल सुधार की आवश्यकता है। Our secondary education remains the weakest link in our educational machinery and needs urgent reform. This statement is given by Doctor S Radhakrishnan. So here the C option is right option. Next question है क्वेश्चन नंबर 32, प्रश्न संख्या 32। प्रश्न है the purpose of in service teacher education is, सेवारत अध्यापक शिक्षा का उद्देश्य है। Your options are A, bringing quality in teachers, अध्यापकों में गुणवत्ता लाना सही है। To inform about new education innovations, नवीन शिक्षा प्रवृत्तियों से अवगत कराना ये भी सही है। Promotion and dissemination of new knowledge, नवीन ज्ञान का प्रचार प्रसार करना ये भी सही है। So here the D option is right option, all of the above. Next question, question number 33, प्रश्न संख्या 33। प्रश्न है training group method is used for, प्रशिक्षण समूह प्रविधि का उपयोग किया जाता है। Your options are A, in Adarsh Vidyalaya, in block teaching, in internship, none of the above. तो डियर स्टूडेंट्स, एक नया टर्म है जिसके बारे में आप नहीं हो सकता न सुने, that is the block teaching. तो ब्लॉक टीचिंग क्या होता है? In block mode of teaching, that is BMD, इसको हम लोग बीएमडी भी कहते हैं, block mode of teaching, also called intensive mode of teaching और block scheduling is a style of teaching in which subjects are condensed into shorter time period. Blocks can be as short as 1 week or even a few days, as opposed to semester which is usually about 12 weeks. अर्थात 12 सप्ताह में जो एक सेमेस्टर में पढ़ाया जाता है उस उन्हीं कंटेंट्स को क्या किया जाता है, कंडेंस कर दिया जाता है, उसको 4-5 दिन में या एक किसी एक आध सप्ताह में के अंदर उसकी टीचिंग कर दी जाती है, उसका प्रशिक्षण दे दिया जाता है। तो प्रशिक्षण से प्रवृत्ति के लिए जो ब्लॉक शिक्षण है या ब्लॉक टीचिंग है, that is the right option. So here the B option, that is in block teaching या ब्लॉक शिक्षण जो है वो सही उत्तर है। So B option is right option. Next question, The best student teaching dimension is considered to be, सबसे उत्तम छात्र शिक्षण आयाम माना जाता है। यह भी पिछले प्रश्न से रिलेटेड है, दैट इज वो क्या है, that is block student teaching dimension. Block student teaching dimension, block छात्र शिक्षण आयामी। A student block is a group grouping of students information into block based on number of common academic characteristics. इसमें क्या करते हैं कि ऐसे समस्त विद्यार्थी जिनकी की कॉमन एकेडमिक कैरेक्टरिस्टिक्स होती है उनको एक साथ ब्लॉक कर दिया जाता है और उनको शिक्षण प्रदान किया जाता है। तो ब्लॉक स्टूडेंट टीचिंग डायमेंशन जो है वह सबसे उत्तम शिक्षण आयाम माना जाता है। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 35, क्वेश्चन नंबर 35 प्रश्न है, what is the main causes for deterioration in the social prestige of teachers. शिक्षकों की सामाजिक प्रतिष्ठा के ह्रास का प्रमुख कारण क्या है? ऑप्शन है चेंजेस इन सोशल वैल्यू, सामाजिक मूल्यों में बदलाव, prominence of wealth in life, जीवन में धन की प्रधानता, डिटेरियोरेशन ऑफ प्रोफेशनल कमिटमेंट, व्यावसायिक निष्ठा में कमी, और इनमें से कोई नहीं। तो जो व्यावसायिक निष्ठा में कमी है या डिटेरियोरेशन ऑफ प्रोफेशनल कमिटमेंट है, यह सबसे अप्रोप्रिएट ऑप्शन है। So here the C option is right option. Next question, question number 36 प्रश्न है, the art of teaching involve, शिक्षण कला के अंतर्गत शामिल है मोटिवेटिंग द लर्नर, अधिगमकर्ता को प्रेरणा देना, इंस्पायरिंग द लर्नर, अधिगमकर्ता को प्रेरणा देना, क्रिएटिंग टीचिंग लर्निंग सिचुएशन, शिक्षण अधिगम स्थिति को निर्माण, एंड ऑल ऑफ the. तो यहाँ पे उपयुक्त सभी जितने भी ऑप्शन दिए गए सभी सही है, क्योंकि the art of teaching involve motivating the learner, inspiring the learner, creating teaching learning situation. So here the D option, that is all of the above is the right option. Next question, question number 37, प्रश्न संख्या 37 प्रश्न है, you want to ensure participation of more students in class, which of the following methods of teaching would you adopt. आप कक्षा में अधिक छात्रों की भागीदारी सुनिश्चित करना चाहते हैं, आप निम्नलिखित में से शिक्षण की कौन सी विधि अपनाएंगे? ऑप्शन है डिमॉन्स्ट्रेशन, डिस्कशन, रिसिटेशन या रोल प्ले। तो प्रदर्शन में कम बच्चे होते हैं इन्वॉल्व होते हैं, सस्वर पाठ में भी कम बच्चे इन्वॉल्व होते हैं, रोल प्ले में भी कम ही बच्चे इन्वॉल्व होते हैं। यहाँ पे जो चर्चा है या डिस्कशन है या बहस है, इसमें अधिक से अधिक बच्चे इन्वॉल्व होते हैं। The simplest form of group based learning technique is the discussion. The strength of the discussion lies in the broad participation of the members of the group. So here the B option is the right option. जो B ऑप्शन है यहाँ पे that is the right option. Now the next question, question number 38, प्रश्न संख्या 38 प्रश्न है, which level of teaching involves the development of problem solving abilities, constructive and critical thinking skills and original and innovative thinking power of the learner. शिक्षण के किस स्तर में शिक्षार्थियों की समस्या समाधान क्षमता, रचनात्मक और आलोचनात्मक सोच कौशल और मूल एवं नवीन सोच शक्ति का विकास शामिल है? तो कितने स्तर होते हैं? तीन होते हैं, शिक्षण का स्मृति स्तर, समझ स्तर और तर्कना स्तर या रिफ्लेक्टिव लेवल ऑफ टीचिंग। और रिफ्लेक्टिव लेवल ऑफ टीचिंग में ही इन सबका विकास होता है। So here the C option is the right option, शिक्षण का तर्कना स्तर और reflective level of teaching. And Now the question number 39, प्रश्न संख्या 39 प्रश्न है, if remarks are passed by students on your on you as a teacher you will, यदि एक शिक्षक के रूप में छात्रों द्वारा आप पर टिप्पणी की जाती है तो आप क्या करेंगे? पनिश देम, उन्हें सजा देंगे नहीं। Explain, expel them from school, उन्हें स्कूल से निकाल देंगे नहीं। Take revenge while evaluating internal test of copies, आंतरिक परीक्षा की कॉपियों को मूल्यांकन करते समय बदला लेंगे, ये भी नहीं। Be impartial at the time of evaluation, मूल्यांकन के समय निष्पक्ष रहेंगे, यह जो है इसका सही ऑप्शन है, सही उत्तर है। सो यह the D option is right option. And in the last the question is from micro teaching. Question is, in the micro teaching cycle how many minutes does the teaching last? सूक्ष्म शिक्षण चक्र में शिक्षण कितने मिनट तक चलता है? ऑप्शन है सेवन मिनट, टेन मिनट, छः मिनट और पाँच मिनट। तो डियर स्टूडेंट्स, भारतीय परिस्थितियों में जो माइक्रो टीचिंग होती है, माइक्रो टीचिंग साइकिल में आप देखेंगे टीचिंग के लिए आपको कितना समय दिया जाता है, आपने प्रैक्टिस भी किया होगा, छः मिनट का समय दिया जाता है। So here the C option is the right option. Dear students, इस तरह से 18 जुलाई 2023 को EDUBED 114 fundamentals of teacher education का जो पेपर हुआ था B.Ed. 4th semester के विद्यार्थियों के लिए, उन पे, उस पेपर को हम लोगों ने सॉल्व किया। पहले हमने देखा कि व्याख्यात्मक में कौन-कौन से प्रश्न आए थे, फिर Objective में कौन-कौन से प्रश्न आए थे। Objective के क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 20 को हम लोग पिछली क्लास में सॉल्व कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 21 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 40 को आज की क्लास में इस कक्षा में हम लोगों ने सॉल्व किया, उसका आंसर देखा। So thanks for watching, thanks to all of you. Please like, share and comment on the video. Dear students, आप इस वीडियो को लाइक करिए, इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए, जिससे कि वे भी इस वीडियो का लाभ उठा सके। साथ ही साथ आप इस वीडियो पे कमेंट्स भी कर सकते हैं। कमेंट्स द्वारा यदि आपका कोई बहुमूल्य सुझाव है या कोई प्रश्न है या कोई समस्या है तो आप हम तक पहुंचाइए, हम आपके प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास करेंगे, आपकी समस्याओं का समाधान करने का प्रयास करेंगे और साथ साथ जो भी आपके बहुमूल्य सुझाव होंगे उन सुझावों पर अनुपालन भी करने का प्रयास करेंगे। So please like, share and comment on the video, also subscribe the channel. और साथ साथ यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आप अपने कोर्स से रिलेटेड सभी एजुकेशनल वीडियोज को आसानी से प्लेलिस्ट में जाकर के सर्च कर पाएँ, देख पाएँ, ढूंढ पाएँ। और साथ ही साथ जहाँ पे सब्सक्राइब लिखा है उसके बगल में एक बेल का आइकन है, उसको प्रेस कीजिए। उसको दबाने पर कुछ ऑप्शंस आते हैं, उसमें से आप ऑल के ऑप्शन को चूज, चूज कर लीजिए, चुन लीजिए, सेलेक्ट कर लीजिए। इससे यह होगा कि आपके कोर्स से रिलेटेड जितने भी नए एजुकेशनल वीडियो आएंगे उसकी नोटिफिकेशन, उसकी सूचना आपको समय से मिल जाएगी और आपका वीडियो मिस नहीं होगा। Dear students, thanks for watching, thanks to all of you. Please like, share and comment on the video, also subscribe the channel and press all. Thanks for watching, thanks to all of.